Hey everybody, good morning. Come on, join in fast. सुबह के बच्चों के हैं साथ Richa ma'am is here to take care of your daily CA session. शुरू करें? चलिए, आज कौन सी डेट है? सिक्स्थ ऑफ जनवरी है 2024 और हिंदू कैलेंडर के हिसाब से देखें तो महीना चल रहा है पौष, कृष्ण पक्ष है और आज दशमी है, यानी दशमी तिथि है। किस तरह का चाँद दिखेगा आज? आज इस तरह का दिखेगा, छोटा होता जाएगा। ऑल राइट, सो आज का पढ़ना शुरू करें उससे पहले कल के क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर देख लेते हैं। कल मैंने आपसे जाते जाते क्वेश्चन किया था, 850 megawatt Ratle hydro electric project is located in which union territory? 850 megawatt का रतले जल विद्युत परियोजना किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? सभी ने राइट आंसर दिया है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर स्थित है। और ये किसको देगा पावर? राजस्थान को देगा, है ना। चलिए, इनके बीच में अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। और एक और क्वेश्चन मैंने ऐसे पढ़ाते पढ़ाते बीच में पूछा था जब हम चिलिका लगून की बात कर रहे थे कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लगून कौन सा है, तो उसका आंसर हो जाएगा मेरोवो लगून, जो कि सोलोमन आइलैंड्स में है। सोलोमन आइलैंड्स की लोकेशन है ये है, तो ये ओशिनिया रीजन के अंदर पड़ते हैं। ऑल राइट, अब आज के जो भी हम पढ़ेंगे करंट अफेयर, उनका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? कहाँ मिलेगा जी? टेलीग्राम पे मिल जाएगा। parcham का जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वीडियो के, आप वहाँ से जाकर के देख सकते हो। और अगर आप यहाँ से फॉर एनी रीज़न नहीं एक्सेस कर पा रहे हो तो parcham ऐप के ऊपर फ्री मटेरियल सेक्शन है, वहाँ पे भी डेली सीए डाल दिया जाता है, आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हो। बच्चे बोल रहे थे कि मैम जो आप प्रैक्टिस क्वेश्चन कराते हैं वो भी डाल दिया कीजिए, तो even that we are incorporating now. जिन बच्चों के पास में पीडीएफ बैंक है या फिर 2024 का सीए सब्सक्रिप्शन है तो यहाँ भी ऑटोमेटिकली डेली सीए अपलोड होता जाएगा। सीए सब्सक्रिप्शन में वीकली, मंथली, सिक्स मंथली, ईयरली और सारे सब्सक्रिप्शन भी ऐड होते हैं। और इसमें जनवरी से दिसंबर 2024 के सारे पीडीएफ जो भी हम यूट्यूब पे सीए पढ़ेंगे वो मिल जाएँगे। पीडीएफ बैक में बाकी सब्जेक्ट के भी मिल जाएँगे। अच्छा, बहुत से बच्चों को अब ये दिक्कत आ रही है कि मैम अब जो अपकमिंग एग्जाम होने वाले हैं एक दो तीन चार महीनों में, उसमें हमें 2024 का भी सीए पढ़ना है, 2023 का भी पढ़ना है, तो अलग अलग सब्सक्रिप्शन लेना हैवी पड़ रहा है, ऑन द पॉकेट महँगा पड़ रहा है। तो we have come up with a solution. हम आपके लिए बंडल ऑप्शन दे रहे हैं, सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट से ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप 2023 का और 24 का बंडल सीए सब्सक्रिप्शन का अवेल कर पाओगे। आई थिंक एक दो दिन में मिल जाएगा, मोस्ट प्रॉब्ली आज मिल जाएगा, नहीं तो कल तक अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है जी, ये सोल्यूशन आपको मिल गया। और अगर अभी तक एसएससी स्टैटिक जी के कोर्स चेकआउट नहीं किया है Richa Ma'am का तो कर लीजिए, बिकॉज आपको जितने भी इंपॉर्टेंट स्टैटिक टॉपिक्स हैं वो सब यहाँ मिल जाएँगे। निमोनिक्स की मदद से हम याद करते चल रहे हैं। बाकी जो पूरा जीए कोर्स है वो तो है ही, इंडिविजुअल टॉपिक्स भी मिल जाएँगे सब्जेक्ट्स, और पूरा जीए कोर्स भी मिल जाएगा। parcham ऐप चेकआउट कर लीजिएगा for all the courses and subscriptions अगर आपको तैयारी करनी है।
कोई भी डाउट क्वेरी कंसर्न होती है तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है आप ईमेल लिख दीजिए, विद इन वर्किंग आवर्स आपको अच्छे से रिस्पॉन्स मिल जाएगा। नहीं तो ये हेल्पलाइन नंबर भी है, इस पर भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो जब तक सब जुड़ते हैं एक बार मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। चलिए अब हम शुरू करेंगे आज के करंट अफेयर से। काफ़ी कुछ है पढ़ने का, बहुत सारे जीआई टैग अनाउंस हुए हैं, उसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ स्कीम आई हैं, स्टेट news काफ़ी सारी आज हम देखेंगे, एक इंडेक्स है और उसके अलावा इसरो से जुड़ी हुई कुछ खबरें हैं। सो, पहले सारी news देखेंगे, उसके बाद में हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे आज से रिलेटेड, और फिर हम देखेंगे पिछले तीन चार दिनों से रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी। ठीक है, चलिए शुरू कर लेते हैं। पहली news देखते हैं। Union cabinet approves proposal to rename Ayodhya airport as Maharshi Valmiki international airport Ayodhya Dham. तो एक और एयरपोर्ट है भाई जिसका नाम अब चेंज हो रहा है, अप्रूवल मिल चुका है। कौन सा एयरपोर्ट है? एयरपोर्ट का नाम है अयोध्या एयरपोर्ट, जिसको पहले अयोध्या एयरपोर्ट कहते थे, अब उसका नया नाम क्या हो गया है? महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम, ये हो जाएगा नया नाम। ठीक है, चलिए अब क्योंकि ये news हम देख रहे हैं तो इससे पहले के जो प्रीवियसली थोड़े टाइम पहले कुछ एयरपोर्ट्स के जो नाम बदले हैं वो भी यहीं पे देख लेते हैं। तो मोपा एयरपोर्ट जो कि गोवा में है, उसका नाम थोड़े समय पहले मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बदल करके किया गया था। चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया था। नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदल के डीबी पाटिल इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया था। ऑल राइट, चलिए तो पहली news क्लियर हो गई है। अब अयोध्या एयरपोर्ट किस नाम से जाना जाएगा? मह, महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट अयोध्या धाम। चलिए अगली news देखते हैं। परीक्षा पे चर्चा 2024 witnesses a record breaking 1 crore registrations. तो परीक्षा पे चर्चा जो एक इवेंट है उसमें एक करोड़ रजिस्ट्रेशन देखे गए हैं, जो कि रिकॉर्ड ब्रेकिंग है अपने आप में। और ये जो परीक्षा पे चर्चा 2024 है इसका सेवेंथ एडिशन होना है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 2024 को। कहाँ होगा? भारत मंडपम में, नई दिल्ली के अंदर ये होगा। और इसमें करीब 4000 पार्टिसिपेंट सीधे प्राइम मिनिस्टर से बातचीत कर पाएंगे। ये जो परीक्षा पे चर्चा होता है ये एक बड़े मूवमेंट का हिस्सा है और उस मूवमेंट का क्या नाम है? एग्जाम वॉरियर्स। तो एग्जाम रिलेटेड जो स्ट्रेस होती है उसको, उससे फ्री करने के लिए यंगस्टर्स को ये एग्जाम वॉरियर्स एक बड़ा प्रोग्राम है जिसके अंदर, जिसके तहत परीक्षा पे चर्चा ऑर्गेनाइज की जाती है, इंटरेक्शन होता है प्राइम मिनिस्टर से और उसके लिए रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड ब्रेकिंग हुए हैं, चार हज़ार बच्चे डायरेक्ट इंटरेक्शन करेंगे। ओके, चलिए आईआईटी हैदराबाद। अच्छा, अभी जो भी हम news पढ़ रहे हैं ये हम नेशनल इंपॉर्टेंस से देख रहे हैं, ठीक है, नेशनल news कैटेगरी जो होती है ना उसके हिसाब से हम पढ़ रहे हैं। IIT Hyderabad to host I inventive 2024। अब इसको लिखने का तरीका अलग है, क्यों? क्योंकि आ, ये आई आई और टी को बड़ा कर दिया गया है। सो आईआईटी हैदराबाद होस्ट करेगा इनवेंटिव बोलिए या आई इन्वेंटिव बोलिए 2024। कौन सा आईआईटी है जो इसको होस्ट करेगा? हैदराबाद करेगा। और ये जो प्रोग्राम है ये सेकेंड एडिशन होगा इन्वेंटिव 2024 का, जिसको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर में ऑर्गेनाइज किया जाता है, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का फ्लैगशिप प्रोग्राम है। ओके, और कब ऑर्गेनाइज होगा? जनवरी 19-20 को किया जाएगा। इसमें क्या होगा, बहुत सारे जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, 23 आई आई टीज़ हैं, उसके अलावा लीडिंग हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट जैसे कि एन आई टी, आई आई एस सी बैंगलोर और जो टॉप रैंकिंग, अ, इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस हैं वो आकर के पार्टिसिपेट करेंगे और अपना जो भी उन्होंने एकेडमिक या इंडस्ट्री से रिलेटेड जो लोग उसमें आएँगे उनके सामने अपने प्रोजेक्ट्स वगैरह पेश करेंगे। सो बेसिकली स्टूडेंट और इंडस्ट्री के बीच में इंटरेक्शन का मौका देता है इस तरह का प्रोग्राम आई इन्वेंटिव 2024, राइट। किसने किया? आईआईटी हैदराबाद होस्ट करेगा इस बार। अगली news पे चलते हैं, डोनेर मिनिस्ट्री। कौन सी मिनिस्ट्री है? डोनेर मिनिस्ट्री। अब ये डोनेर क्या है? Ministry of development of north eastern region, जो हमारे उत्तर पूर्वी रीजन है। So DoNER ministry to host first edition of Uttar Purvi Mahotsav in New Delhi. उत्तर पूर्वी महोत्सव पहली बार होने जा रहा है, नई दिल्ली के अंदर होगा। कौन ऑर्गेनाइज करवाएगा या कौन होस्ट करेगा? डोनेर मिनिस्ट्री करेगी। और ये कब होना है? जनवरी 13 टू 17 भारत मंडपम में होगा। मेन इसका ऑब्जेक्टिव होगा कि नॉर्थ ईस्ट साइड के जो भी कल्चर, आर्टिक्राफ्ट्स, जो भी वहाँ पे चीज़ें बनती हैं, होती हैं, उनका एक डिस्प्ले लगाया जाए। तो नॉर्थ ईस्ट और रेस्ट ऑफ इंडिया के बीच का जो डिस्टेंस या डिफरेंस है उसको कम करने के लिए एक बहुत अच्छी पहल होने वाली है। डोनेर मिनिस्ट्री होस्ट करेगा, पहला एडिशन है उत्तर पूर्वी महोत्सव का नई दिल्ली के अंदर भारत मंडपम में। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अगली news देखते हैं। I I S R. I I S R का पहले मतलब आपको पता होना चाहिए, Indian Institute of Spices Research, मसालों पे जो रिसर्च होती है, अनुसंधान होता है। तो I I S R develops new granular lime based biopesticide. I I S R ने एक, अ, चीज़ बनाई है, क्या बनाई है? ग्रेन्युलर टेक्सचर का लाइम बेस्ड बायोपेस्टिसाइड। पेस्टिसाइड कौन होते हैं? जो पेस्ट को मारने के काम आता है, ऐसा केमिकल। तो बायोपेस्टिसाइड यानी कि जो जैविक तरीके से बना है, बायोलॉजिकल, अ, अ, प्रोसेसेस या मासेस को यूज करके बना है, केमिकल नहीं है। हम बोलते हैं ना ऑर्गेनिक सॉर्ट ऑफ, उस तरह से समझिए। सो बायोपेस्टिसाइड बनाया है, किसने बनाया है? Indian Institute of Spice Research ने। यहाँ से पिक करने वाली बात क्या है, आई I S R कहाँ हेडक्वार्टर्ड है? जितने भी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, सेंट्रल लेवल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं एग्जाम में ना, वनडे एग्जाम में पर्टिकुलरली। तो आई I S R कहाँ बेस्ड है? कोजिकोड, कोजिकोड के अंदर बेस्ड है। और इन्होंने सक्सेसफुली डेवलप किया है ये granular lime based trichoderma formulation, जिसको नाम दिया गया है ट्राइकोलाइम। इस फॉर्मुलेशन को डालने से जो मिट्टी की एसिडिटी है वो भी कम हो जाती है और जितने पेस्ट हैं वो भी मर जाते हैं, प्लांट्स को न्यूट्रिशन भी अच्छा मिल जाता है। सो, ये न्यूट्रलाइज करेगा सॉइल की एसिडिटी को, प्लांट ग्रोथ भी प्रमोट करेगा और सॉइल में जो पैथोजेंस होते हैं, मिट्टी के अंदर जो भी ऐसे पैथोजन हैं जो पौधों को ख़राब करते हैं, मिट्टी को ख़राब करते हैं, उनसे भी छुटकारा दिला देगा। ओके, सो IISR जो कि कोझिकोड बेस है, उसने लाइम बेस्ड बायोपेस्टिसाइड बनाया है। क्लियर हो गया जी? आगे बढ़ते हैं। Now this is important, जो मैंने आपको कहा था एक हम सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम की बात करेंगे तो जिसको अप्रूवल मिला है, तो गवर्नमेंट अप्रूव्स पृथ्वी विज्ञान स्कीम। क्या नाम है स्कीम का? पृथ्वी विज्ञान, यानी हमारे अर्थ से रिलेटेड होगी, राइट। अर्थ से रिलेटेड होगी तो कौन सी मिनिस्ट्री इसको डील करती हुई होगी? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस होगी। अब पृथ्वी विज्ञान अगर आप देखोगे ना, इसको लिखने का तरीका, पृथ्वी एक्रोनिम है, ओके, PRITH यहाँ से ले लिया और विज्ञान का VI ले लिया तो ये पृथ्वी बन गया। तो यूनियन कैबिनेट जिसको कि चेयर या लीड करते हैं प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने अप्रूवल दिया है पृथ्वी विज्ञान या पृथ्वी स्कीम को, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज में आएगा। और इम्प्लीमेंटेशन कब होगा इसका? 2021 से 2026 का के दौरान इसका टोटल जो कॉस्ट अप्रूवल आया है वो है 4797 करोड़ रुपीस का इसको अप्रूवल मिला है। ओके, अब ये एक तरह से स्कीम है जिसमें जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पांच सब स्कीम्स थी उनको मर्ज कर दिया जाएगा। ठीक है, तो छोटी-छोटी अलग-अलग स्कीम्स चल रही थी, उनको मर्ज करके और एक पूरी पृथ्वी स्कीम लेकर के आई गई है। वो पांच स्कीम्स कौन सी हैं? तो पहली है across, atmosphere and climate research modelling observation system and services, across. दूसरी कौन सी है? Let me change the pen colour. दूसरी है O smart, ocean services modelling application resources and technology, O smart. तीसरी है PACER, then SAGE and reach out. तो ये पांच इंडिविजुअल छोटी छोटी स्कीम्स चल रही थी, इनको मिक्स करके क्लब करके पृथ्वी स्कीम लाई जा रही है। क्या ऑब्जेक्टिव है इस स्कीम से, क्या अचीव करना चाह रहे हैं हम, राइट? इस पे जो पैसा लगाया जाएगा तो काम किस एरिया में होगा, ये तो समझ में आता है, अर्थ साइंसेस है, लेकिन किस चीज़ के बारे में वर्क होगा? तो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं पृथ्वी स्कीम के ये फॉलोइंग। पहला है कि जितना भी लॉन्ग टर्म ऑब्जर्वेशंस किया जाएंगी, एटमॉस्फेयर हो गया, हमारी ओशंस हो गए, जियोस्फेयर, क्रायोस्फेयर। क्रायोस्फेयर क्या होता है? बर्फ जहाँ होती है ना, बर्फ से ढकी हुई जगह को क्रायोस्फेयर बोलते हैं। सॉलिड अर्थ, इन सब के स्टडी की जाएगी ताकि अर्थ सिस्टम और उसमें जो चेंज हो रहे हैं उनको रिकॉर्ड किया जा सके। दूसरा एक ऑब्जेक्टिव है कि कैसे कैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, वेदर प्रेडिक्ट करना और ओशन, क्लाइमेट हैजार्ड, इन सब की अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना, तो यहाँ पैसा लगाया जाएगा इस स्कीम का। फिर ऑब्जेक्टिव है कि हमारे जो पोलर और हाई सीज रीजन है, रीजन्स हैं, पोलर एरियाज या हाई सीज वाले जो रीजन है, वहाँ पे स्टडी करना और कुछ भी नया अगर वहाँ हो रहा है तो उसका पता लगाना। नेक्स्ट आएगा कि जो हमारे ओशन रिसोर्सेज हैं उनको अच्छे से और यूज़ कर पाना, उसके लिए टेक्नोलॉजी वगैरह डेवलप की जाए ताकि हम ओशंस को और एक्सप्लोर कर सकें। और फाइनली जो भी नॉलेज हम गेन करेंगे उसको फिर हम कहीं ना कहीं सर्विसेज में लगा सकें, सोसाइटी के भले के लिए, एनवायरनमेंट के भले के लिए। तो ये सारी होगी पृथ्वी स्कीम। गॉट इट? समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं, राइट। अगली जो खबर आ रही है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से जुड़ी हुई है, नेशनल news कैटेगरी में ही है। Election commission of India introduce new regulations for allocating symbols to registered unrecognised political parties, जिन्हें हम आर यू पी पी कहते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किए हैं नए रेगुलेशन, यानी कुछ नए रूल्स लेकर के आ गए हैं, बेसिकली कुछ रेगुलेशंस लेकर के आ गए हैं कि जो ऐसी पार्टीज होती हैं जो रजिस्टर्ड तो हैं पर ज़्यादा रिकॉग्नाइज नहीं है, अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं, तो अगर उनको सिंबल्स एलोकेट करने हैं, यानी अपने लिए चुनाव का चिन्ह सिंबल चाहिए, तो उनको कौन-कौन सी चीज़ें उनके पास होनी चाहिए, राइट। सो वापस एक बार देखो, election commission of India introduce new regulation, नए उन्होंने नियम लाए हैं फॉर एलोकेटिंग सिंबल्स, जो चुनाव चिन्ह होते हैं, to registered unrecognised political parties, registered unrecognised political parties. तो पार्टीज के पास तीन चीज़ें होनी चाहिए अगर उनको चुनाव का चिन्ह चाहिए तो। पहला है ऑडिट अकाउंट्स होने चाहिए लास्ट तीन सालों के, उन्होंने जो भी खर्चे किए हैं लास्ट दो इलेक्शंस के अंदर उसका पूरा ब्यौरा होना चाहिए, और जो ऑथराइज पार्टी ऑफिशियल है उसके signature along with symbol application, ये तीनों चीज़ें अगर होंगी तो ही उनको सिंबल अलॉट किया जाएगा। तो news तो इतनी सी है, पर अब ये रिलेटेड चीज़ें हमको स्टैटिक के लिहाज से पढ़नी है। तो सबसे पहली बात आ जाती है आर्टिकल 324। कौन अथॉरिटी देता है भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को क्या पॉलिटिकल पार्टीज को रजिस्टर कर लो? कौन कौन देता है? कॉन्स्टिट्यूशन देता है। कौन से आर्टिकल के तहत देता है? Article 324, 324, okay. Election commission of India he responsible है चुनाव चिन्ह अलॉट करने के लिए, यानी कि सिंबल्स को अलॉट करने के लिए, राइट। और ये कौन से ऑर्डर के तहत अलॉट किए जाते हैं? तो election symbols reservation and allotment order 1968। तो ये जो आर यू पी पीज है ना, इनको जब चुनाव में सिंबल दे दिया जाता है, ये चुनाव खत्म हो जाते हैं, तो अगले चुनाव में फिर से इनको अप्लाई करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि इनका चुनाव चिन्ह फिक्स हो जाता है, तो फिर से इनको अप्लाई करना पड़ेगा। इन्होंने नहीं किया तो वो चिन्ह किसी और को भी अगले इलेक्शन में दिया जा सकता है, राइट, क्योंकि ये अनरिकग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं। आई होप news समझ में आ गई है। आगे चलते हैं, अगली news छोटी सी है, देखिए, Nepal has signed a long term agreement for the export of 10,000 megawatt of power to India in the next 10 years. अगले 10 साल तक नेपाल हमको 10,000 मेगावाट पावर देगा और इसके लिए एक लॉन्ग टर्म अग्रीमेंट साइन हुआ है नेपाल और इंडिया के बीच में। और ये कहाँ कब साइन हुआ? नेपाल इंडिया जॉइंट कमीशन की मीटिंग हुई थी काठमांडू के अंदर, सेवेंथ एडिशन था ये मीटिंग का और उसके अंदर ये अग्रीमेंट साइन हुआ है। तो अगर कभी पूछ लिया जाए कि भाई 10,000 मेगावाट पावर देने का अगले 10 साल में इंडिया का किस देश के साथ में अग्रीमेंट हुआ है, तो नेपाल के साथ में हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं जल जीवन मिशन। अगली news किससे रिलेटेड है? जे जे एम यानी जल जीवन मिशन से related. It marks a milestone, यानी एक माइलस्टोन या मील का पत्थर टच किया है हमने, कुछ रिकॉर्ड बनाया है। तो कौन सा मील का पत्थर हमने टच किया है? 14 crore rural households, 72.7% now have tap water. तो 14 करोड़ ग्रामीण घरों में पानी, पीने का पानी जो होता है, टैप वाटर जो होता है, पीने का, काम करने का टैप वाटर पहुँच चुका है। और वो कितना प्रतिशत बनता है पूरे रूरल हाउस होल्ड का? 72.171 प्रतिशत, 72.71 परसेंटेज घरों के अंदर ग्रामीण इलाकों में टैप वाटर पहुँच चुका है। और टैप वाटर रूरल इलाकों में पहुंचाना जल जीवन मिशन के तहत ये पूरा कार्यक्रम चल रहा है। So over 2 lakh villages and 161 districts अब हर घर जल से जुड़ चुके हैं। हर घर जल एक मिशन है जिसके तहत जल जीवन मिशन चलाया जा रहा है और टैप वाटर घर घर तक पहुंचाया जा रहा है। अगर हम एज ऑन डेट की बात करें तो टोटल 6 ऐसे स्टेट्स हैं और 3 ऐसी यूनियन टेरिटरीज हैं जिनमें 100% कवरेज हो चुका है, यानी हर घर में टैप वाटर पहुँच चुका है। गाँव में दूर दूर तक, मीलों दूर जाके कुओं से, हैंडपंप से पानी लाने की ज़रूरत नहीं है। कौन कौन से स्टेट हैं? गोवा, तेलंगाना, हरियाणा, गुजरात, पंजाब और हिमाचल प्रदेश। और 3 यूनियन टेरिटरी जहां पे 100% नल का पानी पहुंच चुका है, Puducherry, Dadra Nagar Haveli, Daman and Diu and Andaman and Nicobar islands. ठीक है जी, ओके। अब ये जो जल जीवन मिशन था इसके बारे में थोड़ा देखते हैं कि इसको पीएम मोदी ने कब लॉन्च किया था। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2019 के अंदर लॉन्च किया था। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? घर घर तक रूरल एरियाज में टैप वाटर पहुँच जाए। ठीक है, तो safe and adequate drinking water, जो हम बोलते हैं ना पीने के पानी के कनेक्शंस जो हमारे घरों में भी होते हैं शहरों में, तो गाँव में भी पहुँच जाए इंडिविजुअल हाउस होल्ड में। और टैप कनेक्शंस 2024 तक हर घर के अंदर रूरल इंडिया में हो। Got it? चलिए अब हम आएँगे इसरो से जुड़ी हुई news यानी साइंस टेक्नोलॉजी से related news. ISRO successfully tests, ISRO ने एक सक्सेसफुल टेस्ट किया है किस चीज का? Polymer electrolyte membrane fuel cell. Okay, so polymer electrolyte membrane fuel cell का सक्सेसफुल टेस्ट किया है इसरो ने PSLV C fifty eight orbital platform पे, जिसका नाम या जिसको कहा जाता है P O E M three, POEM three. So ये तो रही news. P S L V C fifty eight कुछ याद आ रहा है? इस पे हमने एक्सपोसैट news पढ़ी थी कि एक्सपोसैट जो मिशन गया है, सैटेलाइट गई है, वो P S L V C fifty eight पे भेजी गई है, राइट। और उसी का जो स्टेज 4 होता है ना, उसको पोम 3 कहा गया था। और इसी पोम 3 को जब ऑर्बिट में भेजा गया तो आ, वहाँ पे एक सक्सेसफुल टेस्ट इसरो ने कंडक्ट किया है polymer electrolyte membrane fuel cell से रिलेटेड। ये news है। अब और देखते हैं इस एक्सपेरिमेंट को करने से क्या पता लगा, मतलब क्यों किया ये एक्सपेरिमेंट। तो बेसिकली पता लगाया जा रहा था कि ये जो polymer electrolyte membrane fuel cell है वो स्पेस में ऑपरेट करता है या नहीं, पहली चीज़ ये, ताकि इससे हम आगे जो भी फ्यूचर मिशंस होंगे तो ये सेल उनमें यूज़ किया जा सकता है या नहीं, राइट। तो ये एक तरह से फ्यूल या सेल है जो आगे फ्यूचर मिशंस में काम में आया आएगा और इसका सक्सेसफुल टेस्ट हो गया है कि हाँ जी, it is working fine in space.
अब एक्सपोसैट जो कि एक सैटेलाइट ब्लैक होल्स और जो न्यूट्रॉन स्टार्स वगैरह हैं उनकी स्टडी के लिए हमने लॉन्च की थी कब? फर्स्ट ऑफ जनवरी को 2024 को। कौन से व्हीकल पे? पीएसएलवी पे। और वो मिशन का नाम क्या था? PSLV C fifty eight. PSLV तो लॉन्च व्हीकल का नाम है, PSLV C fifty eight mission का नाम है। और इसकी जो फोर्थ स्टेज थी जिसको पी एस फोर कहते हैं और उसको पोम थ्री भी कहते हैं, PSLV orbital experimental module three, POM का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा। और इसी के तहत ये एक्सपेरिमेंट किया जो कि सक्सेसफुल हो गया और फ्यूचर मिशंस के अंदर अब ये हेल्प करेगा। चलिए नेक्स्ट हम news देखते हैं। Hyderabad ranks fifth city for women in India as per a study. एक स्टडी के मुताबिक, और ये स्टडी की है अवतार ग्रुप ने, इनके मुताबिक जो सबसे अच्छी सिटीज़ हैं विमेन के लिए इंडिया में उनमें हैदराबाद पांचवी पोजीशन पे है। तो आप बोलोगे मैम ये पांचवी पोजीशन क्यों बताइए, पहले की चार पोजीशन कौन बताएगा? तो मैं ही बताऊंगी। चलिए देखिए, top five city Chennai, followed by Bangalore, Pune, Mumbai and fifth number पे है हैदराबाद। तो टॉप कौन आया है भाई? चेन्नई आए है। अब किस बेसिस पे हमने टॉप सिटी बोला है विमेन के केस में? तो पहले तो ये देखो कितने स्टडी सिटीज़ को स्टडी किया गया, किस कितने में से रैंकिंग दी गई है, 49 सिटीज़ जिनकी पॉपुलेशन 1 मिलियन के ऊपर है, यानी 10 लाख के ऊपर रही। अब तीन पिलर्स पे बेस्ड ये पूरी स्टडी की गई। पहला था इंडस्ट्रियल इंक्लूजन, यानी इंडस्ट्री के अंदर विमेन को कितना इंक्लूड किया जा रहा है, सोशल इंक्लूजन सोसाइटी लेवल पे, और तीसरा सिटीजन का एक्सपीरियंस क्या है। इनके बेसिस पर रैंकिंग दी गई जिसमें चेन्नई फर्स्ट आया है। Okay right, moving ahead. Vice President Jagdeep Dhankhar inaugurates Mega North India Startup Expo at Kathua, Jammu and Kashmir. अब हम आ चुके हैं स्टेट और यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड news के ऊपर। तो पहली news आ रही है कठुआ जम्मू एंड कश्मीर से कि जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने इनॉग्रेट किया है mega North India startup expo. कहाँ पे? कठुआ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। इसकी थीम क्या रही? Emerging startup trends in North India. तो नॉर्थ इंडिया के जो स्टेट्स हैं ना और यूनियन टेरिटरी हैं जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल, पंजाब, दिल्ली, यहाँ से 25 स्टार्टअप्स, 25 स्टार्टअप्स ने इस एक्सपो के अंदर पार्टिसिपेट किया और जो भी उन्होंने इनोवेटिव प्रोडक्ट्स वगैरह बनाए थे उनका शोकेस किया है। So basically mega North India startup expo कहाँ हुआ? जम्मू एंड कश्मीर में हुआ। किसने इनॉग्रेट किया? जगदीप धनखड़ जी ने किया। और इसकी थीम क्या रही? Emerging startup trends in North India. Clear है? चलिए, ट्वेंटी नाइन्थ इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल, अच्छे से देखिएगा, ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन है इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल का और it is being organised in Puducherry. ये कोई बनारस और आ, और कहाँ होता है, किसी योग नगरी में और आ, कहीं उत्तराखंड में नहीं हो रहा, पुडुचेरी में हो रहा है, ठीक है। सो इंटरनेशनल योग फेस्टिवल ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन कहाँ ऑर्गेनाइज हो रहा है? ये चल रहा है अभी पुडुचेरी के अंदर। तो खूब पुडिंग खाइए ना, मोटे हो गए, अब इंटरनेशनल <laughs> योगा डे में पार्टिसिपेट करो या फेस्टिवल में पार्टिसिपेट करो।
अच्छा, अब क्योंकि हम इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल की बात करें तो इंटरनेशनल योगा डे कब आता है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब आता है? 21 जून को आता है, हर साल मनाया जाता है। इसी की बात करें तो इंटरनेशनल योग फेस्टिवल जो है 4 से 7 जनवरी 2024 तक चलेगा पुडुचेरी के अंदर। और पुडुचेरी की जो गवर्नर हैं तमिलिसाई सुंदरराजन जी, उन्होंने इसमें अपना एक वक्तव्य एड्रेस भी दिया है। Okay, so international yoga festival, pudding खाई है तो योग करो, पुडुचेरी। ऑलराइट, Uttar Pradesh CM Yogi Adityanath and Union Minister Dharmendra Pradhan launched PM Shri schools in the state. So Uttar Pradesh के अंदर पीएम श्री ये जो स्कूल से रिलेटेड योजना है उसको लॉन्च कर दिया गया है। किसने किया है? सीएम योगी आदित्यनाथ ने और जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं हमारे धर्मेंद्र प्रधान, उन दोनों ने मिलकर के किया है। ठीक है, अब पीएम श्री यानी कि prime minister schools for rising India, schools for rising India, ये जो योजना है इसको लाया गया क्योंकि जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है 2020 उसको लागू करने के लिए उस स्कूल में इंफ्रास्ट्रक्चर भी उस हिसाब का होना चाहिए, टेक्नोलॉजी उस हिसाब की होनी चाहिए। तो इसके लिए फिर पीएम श्री स्कूल्स डेवलप किए जाने हैं और यूपी के अंदर अब इसको लॉन्च किया गया है। टोटल 1753 स्कूल्स को यूपी में डेवलप किया जाएगा, अपग्रेड किया जाएगा। और जो पहला चरण है उसमें 928 गवर्नमेंट स्कूल्स को पहले अपग्रेड किया जाना है और इसी का लॉन्च किया गया है। तो पहले चरण में कितने स्कूल्स अपग्रेड होंगे यूपी में? 928 होने हैं। चलो पीएम श्री के बारे में देखते हैं। सो पीएम श्री योजना क्या है भाई? कैबिनेट ने इस योजना को अप्रूव किया था सेवेंथ ऑफ सितंबर 2022 को। इसका अनाउंसमेंट जो था ना कि भाई ऐसी लॉन्च होगी योजना, वो फिफ्थ ऑफ सितंबर 2022 को हुआ था, लेकिन इसका अप्रूवल दे दिया गया था सेवन सितंबर को। ओके, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी पैसा कहाँ से आएगा? सेंटर से आएगा। और इसका एम क्या है? 14,500 स्कूल्स एस्टैब्लिश या अपग्रेड करना under central government, state, union territory government और लोकल बॉडीज। तो जो भी सरकारी स्कूल हैं उनको अपग्रेड करो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज या नए स्कूल डेवलप करो। टोटल कितने? 14,500, 14,500। और ये जो स्कूल्स हैं ये किस में हेल्प करेंगे? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है 2020 उसको इम्प्लीमेंट करने के अंदर they will be serving as role models. Okay, और uh, इस प्रोग्राम से inclusive and nurturing learning environment आएगा। इंक्लूसिव यानी ऑनलाइन एजुकेशन भी स्कूल्स तक पहुंच पाएगी। एंड टोटल कॉस्ट इस प्रोजेक्ट के लिए 27,360 करोड़ 5 साल के लिए अलॉट की गई थी, 22 से लेके 26-27 तक की। ओके, और इसके बाद क्या होगा? इसके बाद जो रिस्पेक्टिव स्टेट या यूनियन टेरिटरीज हैं वो इस प्रोग्राम को आगे बढ़ा सकते हैं। सेंट्रल स्पॉन्सरिंग इतने 5 साल के लिए ही अलॉट की जाएगी। आई होप क्लियर हो गया पीएम श्री। अगली news पे चलते हैं। नम्मा यात्री ऐप, कौन सी ऐप है? Namma Yatri app partners with Bengaluru police to induct women auto rickshaw drivers. तो एक ऐप है नम्मा यात्री ऐप, उसने बेंगलुरु पुलिस के साथ में हाथ मिलाया है ताकि महिला ऑटो रिक्शा ड्राइवर्स को ट्रेन करके और उनको जॉब पे लगाया जा सके, ड्राइविंग के फील्ड में लाया जा सके। ये एक news है। सो बेंगलुरु कर्नाटका से रिलेटेड ये news है।
राइड बुकिंग ऐप है जिससे आप राइड्स बुक करते हैं ना, जैसे हम ओला और उबर वगैरह करते हैं, तो राइड बुकिंग ऐप है नम्मा यात्री, उसने अनाउंस किया है 1000 विमेन ड्राइवर्स को एनरोल करना नेक्स्ट सिक्स मंथ्स के अंदर, और इसके लिए उन्होंने बेंगलुरु पुलिस और कुछ एनजीओ के साथ में टाई अप किया है। और कंपनी ने महिला शक्ति इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसके तहत विमेन को एम्पावर किया जाएगा, अलग-अलग बैकग्राउंड के जो विमेन हैं और उनको प्रोफेशन ड्राइवर बनाया जाएगा। तो इसके लिए उनको ड्राइविंग की ट्रेनिंग देना, ट्रैफिक रूल्स वगैरह सब समझाना, उनकी सेफ्टी वगैरह के बारे में बताना, इस सबसे रिलेटेड ये कोलैब है। Okay, so discovery of palaeolithic tools in Telangana. Telangana के अंदर मिले हैं पुरा पाषाण समय के, यानी कि पेलियोलिथिक समय के टूल्स, जैसे कि आप देख रहे हो, है ना। तो ये कुछ कटिंग वटिंग करके और ये एक स्टोन एक्स जैसा है, राइट। सो रिसेंट फ्लड्स, जो रिसेंट बाढ़ आई थी, फ्लड्स आए थे मुलुगु डिस्ट्रिक्ट ऑफ तेलंगाना में, उसके बाद जब वो पानी चला गया तो नीचे से कुछ स्टोन्स रिवील हुए हैं और उनमें फ्रेश डिस्कवरी हुई है पेलियोलिथिक क्वार्ट्जाइट टूल की। और ये जो स्टोन एक्स है ये माना जा रहा है कि लोअर पेलियोलिथिक पीरियड की है, करीब 30 लाख साल पुराने। और ये जो पेलियोलिथिक एज है इसको ओल्ड स्टोन एज या अर्ली स्टोन एज भी कहा जाता है। उस समय के टूल्स पाए गए हैं कहाँ से? तेलंगाना से। ओके, चलिए then IISc study in Arunachal Pradesh illustrates the effects of logging and climate change on montane birds. So IISc क्या है? Indian Institute of Sciences Bengaluru. तो IISc Bengaluru Arunachal के अंदर स्टडी कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश में। स्टडी किस बारे में है कि जो लॉगिंग होती है, यानी जो पेड़ काटे जाते हैं ना, लंबे लंबे पेड़ों को काट दिया जाता है लकड़ी के इस्तेमाल के लिए, लॉगिंग और क्लाइमेट चेंज का असर माउंटेन बर्ड्स पे, यानी कि जो माउंटेन में बर्ड्स रहती हैं, माउंटेन बर्ड्स यानी जो पहाड़ों में चिड़ियाँ रहती हैं, उन पे क्या पड़ रहा है। जो पेड़ कट रहे हैं और जो क्लाइमेट बदल रहा है तो चिड़ियों पे क्या असर पड़ रहा है, ये चिड़िया हायर अल्टीट्यूड की तरफ मूव कर रही हैं, ये स्टडी ने रिवील किया है। तो many bird species have started shifting to higher elevations due to this climate change. Alright, और आ, ये जो स्टडी की गई अरुणाचल प्रदेश के कौन से एरिया में की गई? Eagle nest wildlife sanctuary के अंदर। इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखिए कोई भी wildlife sanctuary, national park, tiger reserve, elephant reserve, Ramsar site, UNESCO site news में आएगी तो आपके एग्जाम में आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो अब हमने news में देखा eagle nest wildlife sanctuary, तो कहाँ है ईगल नेस्ट? अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ेंगे। Coal India Limited partners with EDCIL, EDCIL for educational transformation in coal mining districts of Jharkhand. तो झारखंड की 11 ऐसी डिस्ट्रिक्ट्स जहां पे कोल माइनिंग होती है, वहां पे ऑनलाइन एजुकेशन, डिजिटल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए कोल इंडिया लिमिटेड ने पार्टनर किया है एडसेल के साथ में। कोल इंडिया लिमिटेड को क्यों ज़रूरत है ये करने की? क्योंकि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। कल भी हमने बात की थी सीएसआर की। हर बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो कि समाज से ही काफ़ी कुछ ले रही है अपने प्रॉफिट्स को बनाने के लिए, वो समाज को बदले में कुछ देती भी है। उसको कहा जाता है कॉर्पोरेट हाउसेस की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी समाज के लिए कुछ करना। उसी सीएसआर के तहत कोल इंडिया लिमिटेड ने पार्टनर किया है, एक एमओयू साइन किया है एडसेल इंडिया लिमिटेड के साथ में, ताकि जो 11 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पे मेनली माइनिंग का काम होता है, तो अगले तीन सालों के अंदर उन डिस्ट्रिक्ट्स को डिजिटल एजुकेशन से जोड़ना है। ओके, चलिए अगली news पे बढ़ते हैं। कोल इंडिया लिमिटेड के बारे में देख लीजिए, महारत्न पीएसयू है। अब आपको पता है कितनी महारत्नाज हैं? थर्टीन महारत्न कंपनीज हैं। नवरत्न कितनी हैं? सोलह नवरत्न कंपनी है, कल भी बताया था हमने। तो कोल इंडिया लिमिटेड 1975 में बनी थी, कोलकाता में हेडक्वार्टर्ड है। कोल कोलकाता, ठीक है, सेम साउंड से याद रखेंगे आप। हॉग डियर, एक डियर की हिरण की प्रजाति है, hog deer spotted for the first time in Chilla range of Uttarakhand Rajaji tiger reserve. अब यहीं पे मैं आपको एक कॉशन दे दूं, कई जगह आपको ये news गलत देखने को मिलेगी। कई जगह ऑनलाइन जब आप पढ़ते हो news तो उन्होंने ये लिख दिया होगा कि hog deer spotted for the first time in Uttarakhand Rajaji tiger reserve. Rajaji tiger reserve में पहली बार ये डियर नहीं स्पॉट किया गया है। राजाजी टाइगर रिजर्व के चिल्ला रेंज जो है ना, यहाँ पे इसको पहली बार देखा गया है, क्योंकि इससे पहले ये दूसरे इलाकों में, इसी टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क के दूसरे इलाकों में ये हिरण, टोटल वहाँ पे पांच स्पीशीज पाई जाती हैं, लेकिन ये जो चिल्ला रेंज है इस एरिया में इस हॉग डियर को पहली बार स्पॉट किया गया है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन क्या बनेगा, चिल्ला रेंज कौन से स्टेट से जुड़ी हुई है तो आप उत्तराखंड, या कौन से टाइगर रिजर्व से जुड़ी हुई है तो आप राजाजी टाइगर रिजर्व बताओगे। राजाजी टाइगर रिजर्व कौन से स्टेट में है या Rajaji national park and tiger reserve कौन से स्टेट में है तो उत्तराखंड के अंदर है। इस तरह से news थोड़ा पढ़ा कीजिए तो आपको समझ में आए कि क्वेश्चन बन कैसे सकता है। ठीक है, तो हॉग डियर स्पॉट किया गया है पहली बार चिल्ला रेंज में उत्तराखंड के राजाजी टाइगर रिजर्व में। अब हॉग डियर का बात आ गई तो अब इसकी आईयूसीएन कैटेगरी आपको पता होनी चाहिए, एंडेंजर्ड है, नियरली थ्रेटेंड है या क्या है, तो ये एंडेंजर्ड है, ये स्पीशीज एंडेंजर्ड है आईयूसीएन रेड लिस्ट के हिसाब से, और ये प्रोटेक्टेड कैटेगरी के अंदर आती है Indian wild life protection act 1972 में। शिकार वगैरह आप इसका नहीं कर सकते हो। अब राजाजी टाइगर रिजर्व की हमने बात की है तो देख लेते हैं, पहले मैप पे मैं आपको इसकी लोकेशन बता देती हूँ। ये आपको उत्तराखंड का मैप दिख रहा है, यहाँ पे राजाजी टाइगर रिजर्व और नेशनल पार्क वाला एरिया लोकेटेड है। ठीक है, so Rajaji national park and tiger reserve तीन डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड के हैं जिनमें फैला हुआ है, हरिद्वार, देहरादून और पौड़ी गढ़वाल। ठीक है, और ये शिवालिक जो हिल्स हैं उनके फुट हिल्स और हिल एरिया के अंदर फैला हुआ है राजाजी टाइगर रिजर्व।
ऑल राइट, अब जीआई टैग्स, ठीक है, इसके बाद शॉर्ट news करेंगे और उसके बाद क्वेश्चंस वाले, अ, चीज़ पे मूव कर जाएंगे। तो काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स, ओवर 17 प्रोडक्ट्स हैं ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल और जम्मू एंड कश्मीर के, जिनको जीआई टैग मिला है। मैं यहीं पे बता दूं कि ऐसा नहीं है सबको जीआई टैग अभी मिला है, कुछ को सितंबर 2023 में मिल गया है, लेकिन news में अब आया है और इसलिए हम पढ़ रहे हैं। आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि कौन से महीने में मिला था क्या, आपको सीधा सीधा ये ध्यान रखना चाहिए कि ये जीआई टैग इस स्टेट से बिलोंग करता है, ठीक है। तो उसी लाइट में इस news को पढ़ेंगे। news अभी आई है इन सभी जीआई टैग की, लेकिन जब आप ओरिजिनल वेबसाइट पे जाके इनके सर्टिफिकेट को सर्च करोगे तो वहां पे आपको डेट अलग मिलेगी, राइट। तो जीआई टैग किस किस को मिला है? अगर हम ओडिशा से देखें तो कौन से प्रोडक्ट्स हैं जीआई टैग मिला है जिनको? लांजिया सौरा पेंटिंग्स, अभी मैं सबकी पिक्चर दिखाऊंगी, पहले नाम देख लेते हैं। लांजिया सौरा पेंटिंग्स, डोंगारिया कोंध शॉल, देन खजूरी गुड़, गुड़ यानी जैगरी, नयागढ़ कांटे मुंडी ब्रिंजल, देन धेंग, ढेंकनाल मागजी, माझी है शायद ये, राइट, एंड, uh, सिंपलीपल की कई चटनी, ये रेड एंड्स की चटनी होती है, एंड कोरापुर, uh, कोरापुट काला जीरा राइस, राइट। तो कोरापुट काला जीरा राइस, कई चटनी, ढेकनाल मा-, माझी, देन नयागढ़ कांटे मुंडी ब्रिंजल जिसमें कांटे ही कांटे होते हैं, और, अ, खजूरी गुड़, डोंगरिया कोन शॉल्स एंड लांजिया सौरा पेंटिंग्स, इन सबको जीआई टैग कहाँ से मिला है? ओडिशा से मिला है। तो ये आप देख रहे हो लांजिया सौरा पेंटिंग्स जो कि वॉल म्यूरल आर्ट है, दीवार के ऊपर जो बनाई जा रही होती है वॉल म्यूरल आर्ट, इसको एकोन और इकितल, एदिकल भी कहा जाता है। डोंगरिया कोंध शॉल्स हैं जो कि निटेड शॉल है और इसको डोंगरिया कोंध ट्राइब पर्टिकुलरली बनाती है। खजूरिया गुड़ की तरफ देखते हैं, ये जो, अ, पाम का जो स्वीट जूस होता है, यानी जो हम बोलेंगे ताड़ बोलते हैं आई थिंक पाम को, उसका जो जूस होता है उसको नीर कहा जाता है, उससे जो गुड़ बनता है। देन नयागढ़ कांटे मुंडी ब्रिंजल, इसमें कांटे ही कांटे होते हैं, प्रिकी थॉर्न्स होते हैं पूरे बैंगन में भी और पौधे के अंदर भी। ये सब जीआई टैग कहाँ से हुए हैं? ओडिशा से हुए हैं। ढेकनाल माझी, सो ढेकनाल माझी ये मिठाई है, दूध से बना हुआ एक प्रोडक्ट है। देन सिंपली सिमलीपल की, मैं सिंपलीपल क्यों बोल रही हूँ, सिमलीपल की कई चटनी, ये जो आपको चटनी दिख रही है लाल एंड्स होती हैं, रेड एंड्स, उससे बनाई जाती है और इम्यूनिटी बूस्टर मानी जाती है। पर्टिकुलरली मयूरभंज और क्योंझार डिस्ट्रिक्ट जो है, अ, वहाँ पे ये बनाई जाती है। Okay, then coming over to Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh से वांचो वुडन क्राफ्ट, ये आपको जो दिख रही है वांचो वुडन क्राफ्ट को मिला है जीआई टैग, और साथ ही साथ एक वैरायटी ऑफ अदरक, कौन सी, आदि केकिर, आदि केकिर जिंजर है, उसको भी। तो आदि और अरुण, <clears throat> आदि अरुण आप ऐसे थोड़ा एसोसिएट करके याद रख सकते हैं। वांचो, वांचो वुडन क्राफ्ट याद ही रखना पड़ेगा, हाँ हिंट नहीं है। चलिए फिर वेस्ट बंगाल से कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनको जीआई टैग मिला है, जैसे कि तंगेल साड़ी, गारड, गारड साड़ी, कोरेल साड़ी, आ, कालो नुनिया राइस, कालो नुनिया, देन सुंदरबन हनी, तो सुंदरबन तो याद रह जाएगा, है ना, सुंदरबन इलाका वेस्ट बंगाल में ही आता है। कालो नूनिया राइस, कोरियल साड़ी, गराट साड़ी, टांगेल साड़ी, ये सारी साड़ियाँ हैं, बहुत सारी साड़ी पहनी जाती है बंगाल में, तो ये सब वहाँ से जीआई टैग है। फिर हम आते हैं गुजरात पे, तो गुजरात से कच्छी खारेक, ये जो खजूर होते हैं ना, येलो वाले खजूर, उनको डेट्स, वो जीआई टैग हुए हैं गुजरात से, कच्छी खारेक, खारेक। तो खाने की बहुत चीज़ें होती हैं ना गुजरात में, खाकड़ा फाफड़ा ढोकला एटसेट्रा, तो आप खारेक खाते जाओ खाते जाओ, तो खा से खारेक याद रखिएगा कि कच्छी खारेक कहाँ से जीआई टैग है, गुजरात से है। जम्मू कश्मीर के रामबन का अनारदाना, अनार की जो सीड्स होती हैं ना, सुखा दी जाती हैं अनार के बीज और वो खट्टे मीठे से हो जाते हैं, तो अनारदाना कहाँ का, जम्मू कश्मीर रामबन का अनारदाना। तो ये सारे जीआई टैग हैं जो कि मिले हैं। और अब हम चलते हैं शॉर्ट news कैटेगरी की तरफ। सबसे पहले देखेंगे India moves to top of World Test Championship 23-25 standings. तो इंडिया की जो रैंकिंग है टेस्ट वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023-25 में सबसे टॉप पे पहुंच गई है। Vice President Jagdeep Dhankhar inaugurates NCC Republic Day camp 2024 at Delhi Cantt. Delhi Cantt 2024 NCC जो कैडेट रिपब्लिक डे कैंप होना है उसको इनॉग्रेट किसने किया, धनखड़ साहब ने किया। और इसी में हमने पढ़ा था कि पहली बार नॉर्थ ईस्ट से 24 गर्ल्स का जो एक पूरा ग्रुप है वो शामिल हुआ है इसके अंदर। Supreme Court rejects plea challenging Allahabad High Court decision which dismissed PIL यानी public interest litigation that sought removal of the Shahi Eidgah Mosque in Mathura and recognition of the site at the Krishna Janmabhoomi। समझिएगा, देखिए सबसे पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है उसके पास में एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन आती है, यानी किसी ने पब्लिक याचिका दायर की कि ये जो शाही ईदगाह मॉस्क है ना मथुरा में, इसको हटा दिया जाए और इस जगह को कृष्ण जन्मभूमि की तरह मान मान्यता दी जाए। तो जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने बोला नहीं जी हम ये नहीं करेंगे। ओके, तो फिर इसके अगेंस्ट ये जो डिसीजन हुआ इलाहाबाद हाई कोर्ट का उसको चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर प्ली लगाई गई और सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको हटा दिया कि भाई हम इस मामले में बीच में नहीं पड़ेंगे। तो ये एक छोटी सी news है, राइट right, चलिए now what is the time, it is time for our revision question. Ready है? चलिए तो अभी जो हमने news पढ़ी है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे आएंगे, जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में आंसर करते चलेंगे। Which state got GI tagged for Lanjia Saora paintings? Lanjia Saora paintings को कहाँ से जीआई टैग मिला है इन चार स्टेट्स में से, जल्दी से बताइएगा। लांजिया सौरा, सो ओडिशा, ओडिशा से मिला है लांजिया सौरा पेंटिंग को जीआई टैग, राइट। आगे चलते हैं। The endangered hog deer was recently spotted in Chilla range of which national park? Chilla range में हाल ही में एक हॉग डियर की जो स्पीशीज है एंडेंजर्ड कैटेगरी की वो देखी गई है। ये कौन से नेशनल पार्क के अंदर पाया गया है इस रेंज में, तो बताइए कौन सा है?
राजाजी, उत्तराखंड के अंदर Rajaji national park and tiger reserve. Okay, which state holds GI tag for the product Kachhi Kharek? Kachhi Kharek, खा रेक। सो इससे, इसको जीआई टैग कहाँ से मिला है? खाते कहाँ रहते हैं? गुजरात, मैंने आपको बताया था, तो गुजरात से जीआई टैग मिला है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, twenty ninth international Yoga festival is organ is being organised in. Twenty ninth संस्करण इंटरनेशनल योग फेस्टिवल का कहाँ ऑर्गेनाइज हो रहा है? कुछ मैंने कहा था कुछ खाते जाते हो और फिर योग करो, पुडिंग खाते जाते हो और योग करो, बिल्कुल सही है, तो Puducherry will be the right answer. और फिर देखिएगा, in which state were the recent palaeolithic quartzite tools discover? हाल ही में पूरा पाषाणकालीन क्वार्ट्जाइट उपकरण किस राज्य में खोजे गए हैं? हमने वो पत्थर जैसा देखा था ना पेलियोलिथिक एज का, कहाँ? तेलंगाना, वेरी नाइस, तेलंगाना के मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में पाए गए हैं। तो ये तो हुआ आज के news से रिलेटेड रिवीजन। अब हम कुछ प्रीवियस डे क्वेश्चंस भी रिवाइज कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। Where did India's first ever multi sport beach games commence recently? Bharat के पहले बहु खेल समुद्र तट खेल कहाँ शुरू हुए? बताइए, इनमें से कहाँ शुरू हुए थे? दीव के अंदर, घोखला बीच के अंदर इनकी शुरुआत की गई। Who recently took over as the vice chief of naval staff? ध्यान दीजिएगा, कल ही हमने पढ़ा है, नेवी के वाइस चीफ के तौर पे किसने कमाल संभाली, कमान संभाली है? Vice chief of naval staff, ध्यान से आंसर कीजिएगा। A is the right answer. Vice admiral Dinesh Kumar Tripathi बन गए हैं vice chief of naval staff. Sanjay Jasjeet Singh ji, इन्होंने कौन सी कमान संभाली? वेस्टर्न कमान संभाली। Admiral V Srinivas southern command, जो कि ट्रेनिंग कमांड है, वो लीड कर रहे हैं। Okay, Who has been appointed as the chairman of 16th Finance Commission of India? Bharat के सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? जल्दी बताइए। डॉक्टर अरविंद पानगड़िया जी को। Very nice. और फिर professor B R Kamboj has recently been honoured with prestigious M S Swaminathan award for contribution in the field of. जो बी आर कंबोज जी हैं, हाल ही में उन्हें एक किसी क्षेत्र में कंट्रीब्यूशन या योगदान के लिए प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो कौन सी फील्ड में इन्होंने बी आर कंबोज जी ने अपना योगदान दिया है? जल्दी से बताइए। एग्रीकल्चरल साइंस या एग्रोनॉमी के अंदर। वेरी नाइस। और अब ये आपका क्वेश्चन ऑफ द डे, जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे और मैं आपको कल बताऊंगी सही है या नहीं है। वैसे तो मैं हार्ट दे देती हूँ जो भी सही आंसर हो रहा होता है। सो कालो नुनिया राइस, Kalo Nunia rice is GI tagged from which state? Kalo Nunia rice को इन चारों में से कौन से स्टेट से जीआई टैग मिला है? ये हो गया आज का सेशन और आई रियली होप जो भी कुछ पढ़ा है समझ में आ गया होगा। पीडीएफ मैंने बता दिया, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, नहीं तो parcham ऐप के फ्री मटेरियल सेक्शन में मिल जाएगा, वहां से ले सकते हैं। हैंड नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से सीए पढ़ा करो, उसके बाद दिन में कभी भी पीडीएफ से रिवाइज कर लिया करो। फिर वीकली सीए आता है, मंथली सीए आता है, सिक्स मंथली एनुअल आता है, सब रिविजन होते रहते हैं। आपको पीडीएफ्स फिर टेलीग्राम पे डेली वाली तो मिल जाती है, बाकी सारी आपको parcham classes डॉट इन पे अवेलेबल हो जाती हैं, वहां से आप पढ़ सकते हो। ठीक है जी, तो ये था आज का सेशन। जल्दी ही मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक take very good care of yourself, bye bye.